सो हेई गाइस वैलकम बैक तो एगेंस से हम वापस आ चुके हैं माइनक्रफ फॉक्री एडिशन सर्वाइबल सीरीज के एक और नहीं ब्रैंड न्यू एपिसोड के साथ अभी आज के इस एपिसोड में हमें अपने डेट फार्म को कम्प्रेट करना है लास्ट एपिसोड में ह मैं चाहिए होगा एक वीलिजर लेकिन वीलिजर को यहां तक ले को आना भी काफी डिफिकल्ट होने वाला है क्यूंकि अपना विलिजर हॉल यहां से अल्मुस्स दूर हमें वहां से वीलिज 감사 को यहां तक ले कैना पड़ेगा और सर्फ विलेजर को फाम के उपर तक भी चाड़ाना है तो या काफी difficult काम होने वाल है बट एक बार ये फाम complete होने के बाद हमें यहां से unlimited emeralds, totem of undying और भी काफी सारे loot मिलेंगे तो इतने कमाल के loot मिलेंगे तो इसके लिए इतना सा मैनत तो बनता है तो चलिए और अभी सबसे पेड़े तो में विलेजर के रहने के लिए एक अच्छा सा जगा बनाना है तो इसके लिए हम इस platform से exact 11 blocks उपर जाना है फिर हम इसके side में एक block place करना है तो यह अपना हो चुका है अब यह सबसे पेड़े तो हमें काफी सरे rails और power trails बनाने होंगे फिर उन rails को हमें यहां से नीचे तक place करना है और यहां से एक villager को लेकर आना है तो finally हमने rails तो place कर दिया है बट rails को 300 blocks तक place करना तो बिलकुल भी possible नहीं है तो हमें यहां से villager को ऐसे ही boat में ले जाना पड़ेगा वैसे अपना farm river के काफी करीब है तो यहां से river के रास्ते हम काफी जल्दी farm तक पहुँच सकते हैं तो finally अपना villager farm तक आ चुका है बाइदर यह अपना second villager है वाला villager अल्मोस्ट आधे रस्ते तक आ ही चुका था और फिर पता नहीं कहां से 3-4 zombies आ गए और इससे बेले कि मैं उन zombies को kill करो उन्होंने अपने villager को ही मार दिया तो जो भी हो finally अपने second villager तो safely farm तक आ चुका है अभी है रमे बस इसको एक बार माइन कार्ट में बिठाना है और फिर यह सीधा पहुँच जाएगा अपने farm में तो finally अपना villager भी आ चुका है अभी जाके अपना rate farm हो चुका है पूरी तरह से ready तो इसके बाद है रमे थोरा सा wait करना है जब तक कि यह villager सो नहीं जाता एक बार सो जाने के बाद हमें इस villager के ठीक एक block उपर दो leaps प्लेस कर देना है तो अभी है रमें इन सभी rails और ब्लोक को तोड़ना है और फिर चलते हैं अपने villager आउटपोस्ट पे तो यहाँ पिर अपने villager spawn हो चुके हैं अभी इस flag वाले villager को kill करते हैं अभी बैड ओमेन effect मिल जाएगा जिससे कि हम अपने farm पे rate trigger कर सकते हैं बाइदेवे पिलेजर आउटपोस्ट पी यह villager unlimited time spawn होते हैं तो फाइनले अपना rate अभी start होने वाला है तो लेट से कि अपना farm से इसे work कर रहा है की नहीं तो यहाँ पे अपने villager spawn होना start हो चुके हैं और यह बिलकुल automatically kill भी हो रहे हैं तो चले हैं थोड़ा से wait करते हैं इस rate के खतम होने का और फिर हम चेक करेंगे इस rate से हमें actual में कैसा loot मिला है तो फाइनले अपना rate खतम हो चुका है और यहाँ पे हमें मिल चुका है hero of the village effect तो 40 minutes तक हम villager से काफी सस्ते price में trade कर सकते हैं और अभी main चीज़ चलो है चेक करते हैं इस rate से हमें क्या loot मिला है ओ भाई यहाँ पे हमें एक ही rate से total 5 totem of undying मिल चुके हैं इसी के साथ 45 emirates और दो enchantment books भी तो इस पे loot 2 है और यह बाई protection 4 और sharpness 4 भी है बाई सब अलगी level तो पहले ही rate में कुछ जादा ही अच्छा loot मिल चुका है तो आज की इस episode के लिए बस इतने ही रखते हैं अभी एक चोटा सा announcement लास दिन मैंने instagram पिक mini vlog अपलोड किया था अभी यो actual में vlog नहीं सस्ती edit कह सकते हैं तो जो भी हो अगर आपने वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा हो तो एक बस जरूर से देखना लिंक इस इन देस्क्रिप्शन तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतने ही रखते हैं झाल कोैशन आपने देखने की आपने देन मैं देखने के लिए वीडियो आपने की इसा आपने देखने मैं अभी मैं हुआने की तो एक वीडियो के लिए बस रावशने देखने देखना Imper 1.